Hello student, how are you? I hope आप सभी ठीक होंगे। तो आज से हम class eight I C S C ML Aggarwal exercise 1.1 आपके सामने लेकर हाजिर हैं। ठीक है, क्लास एट की हम सीरीज शुरू कर रहे हैं MLAggarwal की। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है, लिखा है add the following. Question number first का फर्स्ट पार्ट क्या है ज़रा देखिए, four upon seven and minus five upon seven. इन दोनों को क्या करना है, इन दोनों को ऐड करना है, तो ऐड हम कर लेंगे। देखिए कैसे करेंगे, ये हो गया फोर अपॉन सेवन, एंड की जगह प्लस का साइन लगाएंगे, ब्रैकेट लगाएंगे, अंदर क्या लिखेंगे माइनस फाइव अपॉन सेवन। ठीक है, इसके बाद देखिए ये हो जाएगा four upon seven plus minus, plus minus मिलके होता क्या है, माइनस होता है। साइन क्योंकि लगातार है इस वजह से हम माइनस लगा भी देंगे, प्लस माइनस माइनस होता है। साइन क्योंकि लगातार था इस वजह से हमने माइनस लिख भी दिया। साइन अगर लगातार ना होता, जो मैं आपको आगे बताऊंगा, तो उसमें हम सिर्फ ऑपरेशन करते हैं। ठीक है, अच्छा फोर में से फाइव माइनस करिए, ये तो पॉसिबल नहीं है, तो हम क्या करेंगे, फाइव में से फोर ही माइनस करेंगे, लेकिन साइन किसका लगाएंगे, माइनस का। एक बार फिर से, फोर में से फाइव माइनस किया, फोर में से फाइव माइनस नहीं किया जा सकता, तो हम क्या करेंगे, फाइव में से फोर माइनस करेंगे, लेकिन साइन किसका लगाएंगे, माइनस का। ठीक है, ये हो जाएगा minus one upon, denominator same है तो उसको हम वही रखेंगे जो ये है, यानी सेवन डिनोमिनेटर में है तो सेवन ही रखेंगे, सिर्फ आपका न्यूमरेटर पे ऑपरेशन होगा। या तो आप ऐसे समझ सकते हैं, एक और तरीका बता देता हूँ, फोर के आगे कोई साइन नहीं तो प्लस है, फाइव के आगे माइनस है, प्लस और माइनस मिलके क्या होता है, माइनस होता है। पाँच में से चार को माइनस किया, वन आया, साइन लगा दिया बड़ी गिनती का, बड़ी गिनती यहाँ पे नेगेटिव है, इस वजह से यहाँ पे हमने नेगेटिव लगा दिया। ठीक है स्टूडेंट, आप जिस तरीके से चाहें उस तरीके से कर सकते हैं। ठीक है, उसी तरीके से देखिए ज़रा सेकेंड पार्ट इसका, लिखा है seven upon minus thirteen and four upon minus thirteen. ठीक है, तो देखिए क्या होगा, क्या ये जो माइनस साइन डिनोमिनेटर में है ये उचक के या शिफ्ट होके ऊपर चला जाएगा, यानी न्यूमरेटर में, तो ये हो जाएगा minus seven upon thirteen, and की जगह प्लस लगाएंगे। क्यों प्लस लगाएंगे, क्योंकि यहाँ पे लिखा है ऐड the following, इस वजह से हम एंड की जगह प्लस लिख रहे हैं। फिर ये माइनस साइन ऊपर जाएगा तो ये हो जाएगा माइनस थर्टीन अपॉन फोर। ठीक है, ये हो जाएगा minus seven upon thirteen plus minus क्या हो जाएगा माइनस, क्योंकि साइन यहाँ पे लगातार है तो हम साइन लगाना पड़ेगा। प्लस माइनस माइनस होता है, माइनस लगा दिया। क्यों लगाया है माइनस साइन, क्योंकि यहाँ पे प्लस और माइनस लगातार लिखा है।
थर्टीन अपॉन फोर, ठीक है। माइनस माइनस क्या होता है, प्लस होता है, लेकिन अब हम साइन लगाएंगे नहीं, अब हम ऑपरेशन करेंगे अपना। मेरी बात समझ में आ रही है? यहाँ प्लस माइनस माइनस होता है, साइन लगातार, इस वजह से हमें बीच में माइनस लगाना पड़ा। लेकिन यहाँ पे देखिए माइनस सेवन माइनस थर्टीन, यहाँ पे साइन लगातार नहीं है, बीच में नंबर लिखा हुआ है, तो इस वजह से माइनस माइनस होता तो प्लस है, लेकिन अब हम प्लस लगाएंगे नहीं, सिर्फ और सिर्फ ऑपरेशन करेंगे, यानी तेरह और सात को जोड़ देंगे। ठीक है, कितना जोड़ेंगे, एक मिनट देखिए, ये मैंने उल्टा कर दिया, देखिए ये minus minus four upon thirteen होगा। ठीक है, देखिए मैंने थोड़ा गलती कर दिया, ये क्या होगा लिख देता हूँ, ये माइनस साइन से ऊपर शिफ्ट होगा। ठीक है, मैंने रेसिप्रोकल कर दिया इसको, यानी ऊपर नीचे कर दिया, तो वो नहीं करना था। ये हो जाएगा आपका फोर अपॉन थर्टीन। तो ये तो बहुत आसान है। माइनस माइनस क्या होता है अभी बताया, प्लस होता है, लेकिन प्लस साइन लगाएंगे नहीं क्योंकि साइन यहाँ पे लगातार नहीं है। सात और चौ सात और चार को प्लस कर देंगे तो इलेवन आएगा, साइन लगेगा बड़ी गिनती का, बड़ी गिनती नेगेटिव में है तो minus eleven upon denominator same है तो सेम ही रखेंगे। ठीक है स्टूडेंट, समझ में मेरी बात की नहीं आई? ओके, देख सकते हैं आसान है। ठीक है, चलिए इसके बाद अपना नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है सिंप्लीफाई। इसको हम कैसे करेंगे, देखिए इसमें आपका डिनोमिनेटर जो है, डिनोमिनेटर जो है वो डिफरेंट है, तो यहाँ पे हम एलसीएम निकाल के करेंगे। ठीक है, जो आपने शायद ये सब कहानी, कहानी का मतलब पूरा जो कंसेप्ट है ये सिक्स सेवन में भी पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा तो मैं बता देता हूँ। ये हो जाएगा minus four upon nine plus thirteen two ज़ा कितना होगा, थर्टीन टू ज़ा ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सिक्स में ट्वेल्व जोड़ देंगे कितना आएगा, थर्टी एट आएगा अपॉन थर्टी। ठीक है, अब देखिए अब समझिएगा यहाँ पे थर्टीन और नाइन, एक बार फिर से थर्टीन और नाइन का आप क्या करेंगे, एलसीएम लेंगे। स्टूडेंट मैं आपको एलसीएम लेने की थोड़ा सा ट्रिक बता दूं। एलसीएम का मतलब होता है लीस्ट कॉमन मल्टीपल्स, यानी सबसे छोटा नंबर जो थर्टीन और नाइन दोनों की टेबल में आएगा वो कौन सा नंबर होगा। ठीक है, इसको निकालते कैसे हैं ये सब भी आप जानते होंगे। साइड में हम क्या करेंगे, इसका एलसीएम निकालेंगे तेरह नौ का। ठीक है, मैं आपको वो सब यहाँ पे जो है झंझट वाली बातें नहीं बताऊंगा, मैं आपको छोटा सा कंसेप्ट बताता हूँ जिसकी वजह से आप किसी भी दो नंबर का एलसीएम आसानी से निकाल सकते हैं। एक कंडीशन पे, वो कंडीशन क्या है वो बताने जा रहा हूँ। अगर डिनोमिनेटर में जो नंबर दिए हैं उनका एचसीएफ सिर्फ वन हुआ, यानी वन ही वो नंबर हुआ जिससे ये दोनों नंबर कटेंगे, मतलब जिससे ये दो नंबर क्या होंगे कटेंगे, तो इन दोनों को आपस में मल्टीप्लाई करके क्या हो सकता है, हम इन दोनों नंबर का एलसीएम निकाल सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा बोल गया, फिर से बता देता हूँ। डिनोमिनेटर में अगर दो कोई ऐसे नंबर हैं जिनका हाईएस्ट कॉमन फैक्टर है, यानी सबसे बड़ा नंबर जिससे ये दोनों कटें, वो अगर वन हुआ तो इन दोनों नंबर को हम डायरेक्ट मल्टीप्लाई करके एलसीएम निकाल सकते हैं। जैसे नौ और तेरह को, ऐसा कोई नंबर बताइए जो नौ और तेरह दोनों को काटता हो।
आप चाहे जितना दिमाग लगा लीजिए, ठीक है, सिर्फ वन ही वो नंबर है जो नौ और तेरह दोनों को काटता है। तो क्योंकि नौ और तेरह का जो को प्राइम है, ठीक है, को प्राइम है, नौ और तेरह आपस में क्या है, को प्राइम है। को प्राइम कैसे कि, किसे कहते हैं? मैंने एक यहाँ पे नया टर्म बोला है कि नौ और तेरह आपस में को प्राइम है। को प्राइम किसे कहते हैं? जब दो नंबर का एच सी एफ वन होता है तो इसको क्या कहते हैं? को प्राइम कहते हैं। क्या कहते हैं? को प्राइम, ठीक है। नौ और तेरह का एच सी एफ क्या है? वन है, तो नौ और तेरह को मल्टीप्लाई कर देंगे तो इसका क्या आ जाएगा? इसका आपका एच सी एफ आ जाएगा, सॉरी एल सी एम आ जाएगा, ठीक है। एक सौ सत्रह आएगा, नौ और तेरह को मल्टीप्लाई करेंगे, समझिएगा एक सौ सत्रह को जब नौ से डिवाइड करेंगे तो थर्टीन आएगा, थर्टीन को उठा के फोर से मल्टीप्लाई कर देंगे। ये तरीका होता है, आपने पहले भी पढ़ा होगा। एक बार फिर से एक सौ सत्रह यहाँ पे लिखा है, उसको नौ से डिवाइड किया कितना आएगा? तेरह आएगा। तेरह को उठा के चार से मल्टीप्लाई कर दिया, कितना आएगा? फिफ्टी टू आएगा, माइनस में है तो माइनस लगा दिया, ठीक है। एक सौ सत्रह को किससे डिवाइड किया? तेरह से, तो आएगा नौ। नौ को उठा के थर्टी एट से क्या कर दिया? मल्टीप्लाई कर दिया। क्या कर दिया? थर्टी एट से मल्टीप्लाई कर दिया, क्या मिलेगा आपका? थ्री फोर्टी टू मिलेगा। कितना आएगा? थ्री फोर्टी टू, ठीक है स्टूडेंट, समझ में आई मेरी बात? अब देखिए minus fifty two, sorry fifty two minus में है, थ्री फोर्टी टू प्लस में है। प्लस माइनस क्या होता है? माइनस होता है। थ्री फोर्टी टू में से फिफ्टी टू माइनस कर दीजिए, कितना बचेगा? टू नाइन्टी बचेगा। और डिनोमिनेटर में क्या आएगा? वन वन सेवन आएगा। ठीक है स्टूडेंट, समझ में आई मेरी बात कि नहीं आई? ठीक है। अच्छा, अगर आप इसको थोड़ा सा और सॉल्व करना चाहें तो और कर सकते हैं, ठीक है। मिक्स फ्रैक्शन में ले जाना होगा, यानी दो सौ नब्बे को एक सौ सत्रह से डिवाइड करना होगा, ये सब तो आप जानते होंगे। तो ये टू बार में जाएगा, टू थर्टी फोर, रिमाइंडर कितना बचेगा? टू नाइन्टी में से टू थर्टी फोर आप क्या करेंगे? माइनस कर देंगे। देखिए कितना आएगा आपका, यहाँ पे आंसर आएगा फिफ्टी सिक्स अपॉन में वन वन सेवन। ये आपका आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। आपको क्या करना था? माइनस फोर अपॉन नाइन और two whole twelve by thirteen को प्लस करना था। थर्टीन टू जा ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सिक्स में ट्वेल्व जोड़ दिया थर्टी एट आया। नौ और तेरह आपस में को प्राइम है। को प्राइम का मतलब है कि इन दोनों को सिर्फ वन ही काट रहा है, यानी वन इन दोनों का नौ और थर्टीन का एच सी एफ है, तो इसको हम को प्राइम कह सकते हैं। और अगर ये को प्राइम है तो इन दोनों को आपस में मल्टीप्लाई करके एल सी एम निकाला जा सकता है। नौ को तेरह से मल्टीप्लाई कर दिया, एक सौ सत्रह आया, एक सौ सत्रह को उठा के नौ से डिवाइड कराया, तेरह आएगा, तेरह को उठा के चार से मल्टीप्लाई कर दिया, फिफ्टी टू आ गया, आगे माइनस लगा, इस वजह से माइनस लगा दिया। एक सौ सत्रह को तेरह से डिवाइड किया तो नौ आया, नौ को उठा के अड़तीस से मल्टीप्लाई कर तो हो गया ये थ्री फोर्टी टू।
थ्री फोर्टी टू प्लस में है, फिफ्टी टू माइनस में है, प्लस माइनस क्या हो जाएगा माइनस। थ्री फोर्टी टू में से फिफ्टी टू माइनस कर दिया, आया दो सौ नब्बे अपॉन एक सौ सत्रह। क्योंकि ये इम्प्रॉपर फ्रैक्शन है, यानी कि इसका जो न्यूमरेटर है वो डिनोमिनेटर से क्या है, बड़ा है, तो इसको हमें मिक्स फ्रैक्शन में ले जाना होगा। जब इसको मिक्स फ्रैक्शन में ले गए तो इसका आंसर आ जाएगा two whole fifty six upon one one seven. ठीक है स्टूडेंट, समझ में आई मेरी बात कि नहीं आई? ओके चलिए, तो स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर सेकंड का हम सेकंड पार्ट देखेंगे। यहाँ पे देखिए क्या दिया है, इलेवन अपॉन माइनस सेवन। ठीक है, तो ये माइनस साइन जो है ऊपर चला जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका minus eleven upon seven plus three eight ज़ा ट्वेंटी फोर और टू जोड़ेंगे कितना हो जाएगा ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सिक्स अपॉन में थ्री, अपॉन में थ्री। ठीक है स्टूडेंट, अच्छा इसके बाद फिर वही चीज़ सेवन और थ्री का एलसीएम निकालेंगे। सेवन और थ्री आपस में को प्राइम है, को प्राइम का क्या मतलब होता है, यानी सेवन और थ्री को सिर्फ वन ही डिवाइड कर रहा है। तो को प्राइम नंबर्स का एलसीएम कैसे निकालते हैं, इनको डायरेक्टली हम मल्टीप्लाई कर देंगे। कर दीजिए मल्टीप्लाई, ट्वेंटी वन आएगा सेवन और थ्री को मल्टीप्लाई करने पे। ठीक है, ट्वेंटी वन को सेवन से डिवाइड करेंगे थ्री आएगा, थ्री को उठा के एलेवन से मल्टीप्लाई कर देंगे थर्टी थ्री आ जाएगा, साइन लगेगा नेगेटिव का, प्लस ट्वेंटी वन को थ्री से डिवाइड करेंगे सेवन आएगा, सेवन को उठा के ट्वेंटी सिक्स से आप क्या करेंगे मल्टीप्लाई कर देंगे, क्या आएगा ज़रा देखिए वन एटी टू आएगा, क्या आएगा वन एट्टी टू। ठीक है, फिर वही चीज़ देखिए माइनस और प्लस, माइनस और प्लस होता क्या है, माइनस होता है, लेकिन यहाँ पे हम सिर्फ अपना ऑपरेशन करेंगे, यानी वन एट्टी टू में से थर्टी थ्री को माइनस कर देंगे, कितना आएगा ज़रा देखिए, ट्वेल्व में से थ्री जाएगा बचेगा नाइन, ये बन गया सेवनटीन, सेवनटीन में से थ्री जाएगा बचेगा फोर्टीन अपॉन ट्वेंटी वन। ठीक है, समझ में आई मेरी बात कि नहीं आई? ओके चलिए, अगर अब आप इसको मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना चाहें, ठीक है, ये तो अभी इम्प्रॉपर फ्रैक्शन है one forty nine upon twenty one, अगर आप इसको मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना चाहें तो देखिए क्या लिखेंगे, ये हो जाएगा आपका, ठीक है, कितना हो जाएगा ज़रा देखिए, साइड में कर लेंगे डिवाइड, सिक्स बार में जाएगा या सेवन बार में जाएगा, जी हाँ ये सेवन बार में जाना चाहिए। आंसर कितना आएगा वन फोर्टी सेवन और रिमाइंडर बचेगा टू, तो यहाँ पे आपका आंसर आ जाएगा seven whole two upon twenty one. ठीक है स्टूडेंट, समझ में आई मेरी बात? ओके ओके, देखिए क्या कह रहा है, कह रहा है verify commutative property of addition for the following pairs of rational numbers. कह रहा following pair of rational numbers के लिए कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी एडिशन की आपको दिखानी है। ठीक है, देखिए कैसे दिखाएंगे, ज़रा इस बात को समझिएगा। ठीक है, समझेंगे अच्छे से तब समझ में आएगा। कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी का मतलब होता है a plus B is equal to B plus A for addition. ठीक है, इन रियल नंबर्स, यानी रियल नंबर में a plus B B plus A के बराबर होता है। ठीक है स्टूडेंट, देखिए कैसे करेंगे। ये आपका हो जाएगा minus four upon three plus three upon seven is equal to three upon seven plus bracket में माइनस फोर अपॉन थ्री। ठीक है, ए की जगह पर आप माइनस फोर अपॉन थ्री मान लीजिए, बी की जगह पर थ्री अपॉन सेवन, तो ये हो जाएगा A plus B is equal to B plus A. ठीक है, हम first of all L H S solve करेंगे, उसके बाद आर एच एस सॉल्व करेंगे, दोनों का आंसर नीचे जाके सेम हो जाएगा। तो ये आपका क्या हो जाएगा, कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी रेशनल नंबर्स के लिए एडिशन पे वेरीफाई हो जाएगी। ठीक है, जो आपसे क्वेश्चन में करने को कहा गया है। देखिए कर लेंगे L H S, L H S का मतलब लेफ्ट हैंड साइड, फिर वही थ्री और सेवन ये दोनों आपस में को प्राइम है, यानी इनका एच सी एफ वन होगा, तो इन दोनों को हम डायरेक्टली मल्टीप्लाई करके एक दूसरे से थ्री और सेवन का एलसीएम निकाल सकते हैं। मल्टीप्लाई कर दीजिए, कितना आएगा, ट्वेंटी वन आएगा। ठीक है, ट्वेंटी वन को क्या करेंगे, थ्री से डिवाइड करेंगे, कितना आएगा, सेवन आएगा। सेवन को उठा के फोर से मल्टीप्लाई कर देंगे, कितना आएगा, ट्वेंटी एट। आगे माइनस लगा, इस वजह से माइनस लगा देंगे। ठीक है, ट्वेंटी वन को सेवन से डिवाइड करेंगे थ्री आएगा, थ्री को उठा के ऊपर वाले थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे, कितना आएगा, नाइन आएगा। ठीक है, अब देखिए ये आपका ट्वेंटी एट माइनस में है, नाइन प्लस में है। माइनस और प्लस होता क्या है, माइनस होता है। ट्वेंटी एट में से नाइन माइनस कर देंगे, कितना बचेगा, नाइनटीन बचेगा। साइन किसका लगेगा, बड़ी गिनती का। बड़ी गिनती आपकी निगेटिव है, तो ये हो जाएगा minus nineteen upon twenty one. ठीक है स्टूडेंट, समझ में आई मेरी बात। उसी तरीके से हम आर एच एस भी सॉल्व कर लेंगे अपना राइट हैंड साइड वाला। देखिए राइट हैंड साइड वाला भी सेम ही रहेगा। ठीक है, एक स्टेप इसमें एक्स्ट्रा करना पड़ेगा, ये हो जाएगा three upon seven plus minus, sign लगातार है तो माइनस लगा देंगे, प्लस माइनस माइनस होता है। ठीक है, फोर अपॉन थ्री। उसके बाद देखिए हो जाएगा ट्वेंटी वन, सेवन और थ्री का एलसीएम। ट्वेंटी वन को सेवन से डिवाइड करेंगे थ्री आएगा, थ्री को उठा के थ्री से मल्टीप्लाई कर दिया, कितना आया, नाइन आया, माइनस ट्वेंटी वन को थ्री से डिवाइड करेंगे सेवन आएगा, सेवन को उठा के फोर से मल्टीप्लाई कर देंगे कितना आएगा, ट्वेंटी एट। ठीक है, आंसर कितना आएगा ज़रा देखिए, नाइन प्लस में है, ट्वेंटी एट माइनस में है, प्लस माइनस क्या होता है, माइनस, अट्ठाईस में से नौ माइनस करेंगे बचेगा नाइनटीन, साइन लगेगा बड़ी गिनती का, तो माइनस नाइनटीन अपॉन में ट्वेंटी वन रहेगा। एल एच एस की वैल्यू क्या है, minus nineteen upon twenty one है। आर एच एस भी आपका minus nineteen upon twenty one आ गया।
तो यहाँ पे आप लिखेंगे एज, जैसा कि एल एच एस और आर एच एस बराबर है, hence, hence commutative property, hence commutative property verified. ठीक है, तो आपकी जो कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी है वो इस सम पे वेरीफाई हो गई है। ठीक है, वैसे हो तो सब पे जाएगी, लेकिन आपको वेरीफाई करके दिखाना होगा। ठीक है स्टूडेंट, मेरी बात समझ में आ रही है आपको कि नहीं? ओके, चलिए इस, उसी तरीके से हम इस क्वेश्चन का सेकंड पार्ट भी कर लेते हैं। देखिए कैसे करेंगे। अब देखिए यहाँ minus two upon minus five लिखा है, तो जाहिर से, जाहिर सी बात है माइनस से माइनस साइन कैंसिल हो जाएगा, ये तो आप जानते होंगे। तो आप यहाँ पे कैंसिल आउट कर दीजिए, तो आपका सिर्फ आंसर क्या होगा, two upon five plus one upon three, A plus B is equal to one upon three plus two upon five. पहले एल एच एस लेंगे फिर आर एच एस लेंगे और आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, एल एच एस यहाँ पे, आर एच एस यहाँ पे। ये तो काफ़ी आसान है, देखिए यहाँ पे तो साइन का झंझट भी नहीं है क्योंकि दोनों ही किसमें है, पॉजिटिव में है। फाइव थ्री का एलसीएम लेंगे फिफ्टीन आएगा, फिफ्टीन को थ्री से डिवाइड, फिफ्टीन को फाइव से डिवाइड किया थ्री आएगा, थ्री को उठा के टू से मल्टीप्लाई कर देंगे सिक्स आएगा, फिफ्टीन को थ्री से डिवाइड किया फाइव आएगा, फाइव को उठा के वन से मल्टीप्लाई कर दिया फाइव आ गया। ठीक है, ये कितना आ जाएगा, छः और पाँच को जोड़ देंगे इलेवन अपॉन में फिफ्टीन। ठीक है, उस तरीके से आर एच एस जोड़ेंगे। ठीक है, देखिए आर एच एस समझेंगे थोड़ा सा, ये दिया है one upon three plus two upon five. ठीक है, अच्छा थ्री और फाइव का आप क्या करेंगे, एल सी एम लेंगे। थ्री और फाइव का एल सी एम लेंगे तो आएगा कितना, फिफ्टीन आएगा। फिफ्टीन को जो है थ्री से डिवाइड कर देंगे फाइव आएगा, फाइव को उठा के वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो फाइव ही रहेगा। फिफ्टीन को फाइव से डिवाइड करेंगे थ्री आएगा, थ्री को उठा के टू से मल्टीप्लाई कर देंगे सिक्स आ जाएगा। ठीक है, पाँच और छः जोड़ेंगे कितना आएगा, ग्यारह अपॉन में पंद्रह। ठीक है, तो आप यहाँ लिख सकते हैं as L H S is equal to R H S, जैसा कि एल एच एस और आर एच एस बराबर है, hence, hence, hence commutative property, hence commutative property verified. ठीक है, तो आप कह सकते हैं कि कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी वेरीफाई हो गई इस सम पे भी। ठीक है स्टूडेंट, चलिए उस तरीके से हम अपना जो है नेक्स्ट पार्ट करेंगे इस क्वेश्चन का। देखिए क्या लिखा है, दिया हुआ है, समझेंगे, ये दिया है nine upon eleven plus two upon thirteen is equal to two upon thirteen plus nine upon eleven. ये आपका एल एच एस है, ये आपका क्या है, आर एच एस है। ठीक है, अच्छा ग्यारह और तेरह का हम क्या करेंगे, ग्यारह और तेरह का हम एलसीएम लेंगे, ठीक है। इलेवन और थर्टीन का जब एलसीएम लेंगे, इलेवन और थर्टीन आपस में को प्राइम है, यानी ग्यारह को डायरेक्ट तेरह से मल्टीप्लाई करके हम एलसीएम निकाल सकते हैं। एलसीएम आएगा वन फोर्टी थ्री, ठीक है। वन फोर्टी थ्री को इलेवन से डिवाइड करेंगे आएगा थर्टीन। थर्टीन को उठा के आप क्या करेंगे, थर्टीन को उठा के आप नाइनटी नाइन से मल्टीप्लाई करा देंगे। जब थर्टीन को नाइन से मल्टीप्लाई कराएंगे तो आएगा एक सौ सत्रह प्लस वन फोर्टी थ्री को जब आप थर्टीन से डिवाइड करेंगे तो आएगा इलेवन, इलेवन को टू से मल्टीप्लाई कर देंगे आ जाएगा ट्वेंटी टू। इन दोनों को जोड़ लेंगे कितना आएगा, वन वन सेवन में ट्वेंटी टू जोड़ देंगे तो हो जाएगा seven two nine two one three one upon में टू फोर्टी थ्री, ठीक है, वन फोर्टी थ्री, ठीक है। उसी तरीके से आप आर एच एस भी कर लेंगे। देखिए तेरह और ग्यारह का एलसीएम लेंगे, अगेन वन फोर्टी थ्री आएगा। वन फोर्टी थ्री को तेरह से डिवाइड करेंगे ग्यारह आएगा, ग्यारह को दो से मल्टीप्लाई कर देंगे आएगा twenty two plus one forty three को इलेवन से डिवाइड करेंगे आएगा थर्टीन, थर्टीन को उठा के नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे आएगा one one seven, twenty two और वन वन सेवन को जोड़ देंगे कितना आएगा one thirty nine upon one forty three. तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं कि एस जैसा कि L H S is equal to R H S है, तो आप यहाँ लिखेंगे hence, hence commutative, hence commutative property, hence commutative property verified. तो आपका ये क्या हो गया, जो कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी है वो वेरीफाई हो गई है। ठीक है स्टूडेंट, मेरी बात समझ में आई क्या नहीं आई? आ गई। चलिए इसके बाद अपना नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं इस एक्सरसाइज का, ठीक है। देख लीजिए बहुत आसान है सब, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, इसका लिखा है find the additive inverse of the following rational numbers. Additive inverse आपको पता लगाना है, ये जो रेशनल नंबर आपको दिया हुआ है। स्टूडेंट एडिटिव इनवर्स पता लगाने से पहले आप जो ये लफ्ज़ लिखा है यहाँ पे, जो वर्ड लिखा है स्पेशल एडिटिव इनवर्स, इसका मतलब पता होना चाहिए। एडिटिव इनवर्स का मतलब ये होता है कि हम कोई, मान लीजिए आपको एक नंबर दिया है ए, ए ठीक है, स्मॉल ए, तो उसमें आप क्या जोड़ेंगे, उसमें आप क्या जोड़ेंगे कि आपका आंसर जो है जीरो आ जाए। एक बार फिर से, अगर आपको कोई नंबर दिया है ए, तो आप उसमें ऐसा कौन सा नंबर या ऐसा कौन सा अल्फ़ाबेट जोड़ेंगे कि आपका जो जोड़ने पे उन दोनों नंबर है वो ज़ीरो आ जाए। अगर मैं आसान भाषा में आपको बताऊं तो मैं आपको एक एग्जाम्पल के ज़रिए बताना चाहता हूं, मैथमेटिकल नंबर लेके। हम पाँच में ऐसा क्या जोड़ें कि जोड़ने पे क्या आ जाए, ज़ीरो आ जाए। तो आप कहेंगे सर अगर पाँच में हम माइनस पाँच जोड़ दें तो आंसर कितना आएगा, तो ज़ीरो आएगा। कितना आएगा आंसर, तो ज़ीरो आएगा, ठीक है। थोड़ा यहाँ पे रफ में बताने जा रहा हूँ।
मैंने कहा मैं फाइव में ऐसा क्या जोड़ूं, फाइव में ऐसा क्या जोड़ूं कि आंसर कितना आ जाए, ज़ीरो आ जाए, ठीक है। तो ये क्वेश्चन मार्क की जगह क्या हो जाएगा, ज़ीरो तो इधर ही रहेगा, प्लस फाइव को जब आप लेफ्ट हैंड साइड से राइट हैंड साइड में शिफ्ट करोगे तो ये माइनस फाइव हो जाएगा, और ज़ीरो माइनस फाइव का मतलब क्या है, माइनस फाइव ही तो लिखा है, ज़ीरो की कोई वैल्यू तो होती नहीं है, ये तो आप जानते ही हो, ठीक है। अच्छा समझ गए। देखिए आपने कैसे पता किया, फाइव का जो एडिटिव इन्वर्स है, यानी फाइव में ऐसा हम क्या जोड़ें, क्वेश्चन मार्क की जगह ऐसा क्या जोड़ें कि आंसर ज़ीरो आ जाए। तो फाइव को आपने उधर भेज दिया, ज़ीरो माइनस फाइव, ज़ीरो की कोई वैल्यू तो होती नहीं है, जैसे एक टीचर की कोई वैल्यू नहीं होती है, ठीक है, स्टूडेंट के सामने स्टूडेंट सोचते हैं अरे यार ये तो ऐसा ही है, ठीक है, लेकिन ऐसा नहीं है, बहुत वैल्यू होती है, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर कितना आ गया, क्वेश्चन मार्क की जगह माइनस फाइव। तो एडिटिव इनवर्स फाइव का पता कैसे चला, फाइव का एडिटिव इनवर्स हो गया माइनस फाइव, यानी नंबर तो वही है लेकिन साइन क्या लग गया आगे, अपोजिट लग गया है। जब लेफ्ट हैंड साइड में था तो प्लस फाइव था, आगे कोई साइन नहीं लगा तो प्लस फाइव है, राइट हैंड साइड में शिफ्ट हुआ तो माइनस फाइव हो गया, ठीक है। उसी तरीके से जो है किसी भी नंबर का अगर हमें एडिटिव इनवर्स निकालना है तो उस नंबर का साइन हमको बस अपोजिट करना होगा, ठीक है। ठीक है, जैसे समझिएगा, ये आपको टू अपॉन माइनस थ्री दिया है, क्या दिया है, टू अपॉन माइनस थ्री, ये माइनस साइन जाहिर सी बात है उचक के क्या होगा, ऊपर चला जाएगा, ये तो मैं बता ही चुका हूँ। तो ये हो जाएगा इज इक्वल टू होगा माइनस टू अपॉन थ्री के, यानी आपको माइनस टू अपॉन थ्री का एडिटिव इनवर्स निकालना है। आप माइनस टू अपॉन थ्री का एडिटिव इनवर्स निकालोगे कैसे, नंबर तो टू अपॉन थ्री ही रहेगा, बस ये माइनस की जगह प्लस लग जाएगा, तो इसका जो एडिटिव इनवर्स होगा वो हो जाएगा प्लस टू अपॉन थ्री। ठीक है स्टूडेंट, समझ में आई मेरी बात कि नहीं आई? ठीक है स्टूडेंट, क्वेश्चन नंबर फोर्थ का सेकंड पार्ट देखेंगे। मैंने यहाँ पे कुछ गलती कर दी थी, देखिए क्या है, आपको क्वेश्चन में दिया था minus seven upon minus twelve दिया था, मैंने यहाँ पे माइनस नहीं लगाया था, ठीक है। तो देखिए क्या बनेगा, माइनस साइन से माइनस साइन कैंसिल आउट हो जाएगा, तो इसका जो करेक्ट फॉर्म आएगा वो कितना आएगा, वो आएगा सेवन अपॉन ट्वेल्व। और जब आप इसका एडिटिव इन्वर्स निकालेंगे तो वो कितना हो जाएगा, वो आपका हो जाएगा माइनस सेवन अपॉन ट्वेल्व। ठीक है स्टूडेंट, समझ में आई मेरी बात? ओके, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देखेंगे, देखिए ये भी आसान है। कह रहा है using appropriate properties of addition find the following. कह रहा है अप्रोप्रिएट प्रॉपर्टीज़ इस क्वेश्चन में अप्लाई करिए इसका आंसर पता लगाने के लिए, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे जो प्रॉपर्टीज़ इस्तेमाल होगी, पहले मैं उसका आपको नाम बता दूँ, वो है आपकी कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी, जो मैंने आपको क्वेश्चन नंबर थ्री में बताई थी कि ए प्लस बी होता है कुछ is equal to B plus A होता है, उसका सिर्फ एक ही पहलू इस्तेमाल होगा, यानी सिर्फ ए प्लस बी का ही इस्तेमाल करेंगे। और उसके बाद इस्तेमाल होगी डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी। कौन सी डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी? डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी में क्या होता है, हम दो से ज़्यादा फ्रैक्शन को या नंबर को एक साथ ऐड करते हैं। एक बार फिर से बता देता हूँ, इन दो क्वेश्चन में जो प्रॉपर्टी इस्तेमाल होगी वो है आपकी एक कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। एक सिर्फ आपको बताना है, ठीक है, सिर्फ आपको बताना है कि कौन सी प्रॉपर्टी इस्तेमाल हुई है, बाकी करते देंगे वो बहुत आसान है करना, सोल्यूशन इसका आसान है।
एक तो आपकी कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी इस्तेमाल हुई है, जो मैंने आपको क्वेश्चन नंबर थ्री में बताया था कि a plus B is equal to B plus A. इसका सिर्फ एक पहलू हम इस्तेमाल करेंगे, यानी सिर्फ ए प्लस बी का यहाँ पे इस्तेमाल होगा, ठीक है। हमें कुछ यहाँ पे प्रूव नहीं करना है, सिर्फ बताना है। और दूसरी होती है डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी। डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी क्या होती है समझिएगा, आप सीधा सीधा ये समझ लीजिए, डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी तो वैसे दूसरी चीज़ है, लेकिन आप सीधा सीधा ये समझ लीजिए कि जब भी दो से ज़्यादा फ्रैक्शन या नंबर को एक साथ जोड़ा जाता है तो हम डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी का इस्तेमाल करते हैं। इतनी बात समझ में आ गई। चलिए अब इसको बता देता हूँ, इसका सोल्यूशन तो काफ़ी ज़्यादा आसान है। देखिए ये दिया है फोर अपॉन फाइव और यहाँ दिया है माइनस सेवन अपॉन फाइव, तो इन दोनों को हम एक साथ लिख लेंगे, हो जाएगा फोर अपॉन फाइव प्लस लिखा, फिर ब्रैकेट लगा के माइनस सेवन अपॉन फाइव लिखा, ठीक है। ये हो गया एक ब्रैकेट में, उसके बाद स्क्वायर ब्रैकेट लगा दिया। यहाँ पे देखिए सर्कुलर ब्रैकेट है, ये क्या है, स्क्वायर ब्रैकेट है। अब देखिए इसमें भी डिनोमिनेटर सेवन है, इसमें भी डिनोमिनेटर सेवन है, तो इन दोनों को भी कर लेंगे, इलेवन अपॉन सेवन प्लस फिर माइनस टू अपॉन सेवन, ठीक है। अच्छा इसके बाद तो कर ही लेंगे आप। इसमें दोनों में क्या है, डिनोमिनेटर सेम है, तो फाइव ही डिनोमिनेटर में रहेगा। Four minus seven plus minus क्या हो जाएगा, माइनस, तो ये हो जाएगा फोर माइनस सेवन प्लस, उसी तरीके से यहाँ भी डिनोमिनेटर सेवन रहेगा, इलेवन प्लस माइनस क्या हो जाएगा, माइनस और टू, ठीक है। फोर माइनस सेवन क्या हो जाएगा, minus three upon five plus eleven minus two क्या हो जाएगा, नाइन अपॉन सेवन, ठीक है। Four minus seven minus three क्यों होगा पता है ना, क्योंकि जाहिर सी बात है भाई चार में से सात तो घटाया नहीं जा सकता, तो सात में से चार ही घटाएंगे, तीन बचेगा, लेकिन साइन किसका लगा देंगे, माइनस का, ठीक है। अच्छा यहाँ पे मैंने फालतू में ही ब्रैकेट लगा दिया, ब्रैकेट आप ना लगाते तो ज़्यादा बेहतर है, ठीक है। मैं हटा रहा हूँ ब्रैकेट, समझिएगा थोड़ा सा। ये minus three upon five plus nine upon seven, five और सेवन डिनोमिनेटर डिफरेंट हो गए, तो अब इसका हमें एलसीएम लेना पड़ेगा। फाइव और सेवन का एलसीएम लेंगे तो आएगा थर्टी फाइव, क्यों आएगा पता है ना, फाइव और सेवन को प्राइम है, यानी फाइव और सेवन का जो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर है वो वन है, तो इसको हम डायरेक्टली क्या करेंगे, फाइव को सेवन से मल्टीप्लाई कर देंगे, इस वजह से फाइव और सेवन को मल्टीप्लाई करेंगे आपस में डायरेक्ट थर्टी फाइव आएगा और थर्टी फाइव ही फाइव और सेवन का एलसीएम होगा, ठीक है स्टूडेंट। इसके बाद देखिए थर्टी फाइव को फाइव से डिवाइड करेंगे सेवन आएगा, सेवन को उठा के थ्री से मल्टीप्लाई कर दिया तो हो जाएगा माइनस ट्वेंटी वन, ठीक है, प्लस थर्टी फाइव को सेवन से डिवाइड किया फाइव आया, फाइव को उठा के नाइन से मल्टीप्लाई किया तो कितना आएगा forty five, minus twenty one plus forty five, answer कितना आएगा, प्लस माइनस माइनस होगा, फोर्टी फाइव में से ट्वेंटी वन माइनस करेंगे कितना आएगा ट्वेंटी फोर अपॉन में थर्टी फाइव, ठीक है स्टूडेंट। और ये आपका आंसर आ गया इस क्वेश्चन का, ठीक है स्टूडेंट। वही सेम चीज़ हम इस क्वेश्चन में भी अप्लाई करेंगे, देखिए कैसे होगा, समझिएगा, थोड़ा सा आसान है ये भी।
Seven upon sorry three upon seven plus bracket लगा के minus five upon twenty one एक ब्रैकेट में रखेंगे हम, plus four upon nine plus two upon three एक ब्रैकेट में रखेंगे, ठीक है। सेवन और ट्वेंटी वन का एलसीएम करेंगे तो ट्वेंटी वन आएगा, ठीक है। एलसीएम निकालना आता है ना साइड में कि बता दूँ, चलिए बता ही देता हूँ। इस तरीके से कुछ निकालते हैं, सेवन से कर देंगे सेवन वन ज़ा सेवन थ्री ज़ा, फिर थ्री से कर देंगे वन और वन। मकसद ये होता है कि आखिरी में वन वन आना चाहिए, ठीक है। सेवन को थ्री से मल्टीप्लाई कर दिया, कितना आ गया, ट्वेंटी वन आ गया, ठीक है। ट्वेंटी वन को सेवन से डिवाइड करेंगे थ्री आएगा, थ्री को उठा के ऊपर वाले थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे तो नाइन आ जाएगा। प्लस माइनस क्या होगा, माइनस होगा। ट्वेंटी वन को ट्वेंटी वन से डिवाइड किया वन आया, वन को उठा के ऊपर वाले फाइव से मल्टीप्लाई कर दिया तो फाइव आ जाएगा, ठीक है। प्लस नाइन और थ्री का एलसीएम निकालेंगे, निकाल लीजिएगा, तरीका बता दिया है आपको। चलिए अच्छा निकाल के बता ही देता हूँ थ्री और नाइन का, ठीक है। थ्री वन ज़ा थ्री थ्री ज़ा, उसके बाद ये वन तो ऑलरेडी है, इसके बाद थ्री वन ज़ा, ठीक है। थ्री थ्री ज़ा क्या हो जाएगा, नाइन। नाइन को उठा के नाइन से डिवाइड करेंगे कितना आएगा, वन आएगा। वन को उठा के फोर से मल्टीप्लाई कर दिया फोर आया, प्लस नाइन को उठा के थ्री से डिवाइड करेंगे थ्री आएगा, थ्री को उठा के ऊपर वाले टू से मल्टीप्लाई कर दिया कितना आएगा, सिक्स, ठीक है। नौ में से चार गया, नौ में से पाँच गया कितना बचेगा, चार अपॉन में ट्वेंटी वन प्लस चार और छः मिलकर कितना हो गया, दस अपॉन में नाइन, ठीक है स्टूडेंट, समझ में आया। अच्छा इसके बाद देखिए ट्वेंटी वन और नाइन का आप साइड में क्या करेंगे, एलसीएम निकालेंगे। क्या करेंगे, एलसीएम निकालेंगे, ठीक है। एलसीएम वैसे निकालना इस लेवल पे सबको आना चाहिए, लेकिन चलिए मैं बता दे रहा हूँ। नौ और इक्कीस का आप क्या करेंगे, साइड में एलसीएम निकालेंगे। थ्री से ब्रेक कर दीजिए, थ्री थ्री ज़ा थ्री सेवन ज़ा, उसके बाद थ्री वन ज़ा थ्री सेवन तो सेवन ही रहेगा क्योंकि थ्री के टेबल में सेवन तो जाता नहीं है, फिर हो जाएगा सेवन वन ज़ा थ्री थ्री ज़ा नाइन, नाइन सेवन ज़ा सिक्सटी थ्री, ठीक है। एलसीएम कितना आ गया आपका, सिक्सटी थ्री। सिक्सटी थ्री को उठा के ट्वेंटी सिक्सटी थ्री को ट्वेंटी वन से डिवाइड करेंगे थ्री आएगा, थ्री को उठा के ऊपर वाले फोर से मल्टीप्लाई कर देंगे ट्वेल्व आएगा, प्लस सिक्सटी थ्री को नाइन से डिवाइड करेंगे सेवन आएगा, सेवन को उठा के टेन से मल्टीप्लाई करेंगे कितना आएगा, सेवेंटी आएगा। सत्तर और बारह को जोड़ेंगे कितना आएगा, एट्टी टू आएगा, अपॉन में सिक्सटी थ्री आ जाएगा। एलसीएम ले लेंगे, सॉरी ये आपका इम्प्रॉपर फ्रैक्शन है, मिक्स में चेंज करेंगे क्या आएगा, वन होल, समझिएगा one whole eight sorry eighty two में से ज़रा सिक्सटी थ्री माइनस करिए, देखिए रिमाइंडर कितना आएगा आपका, ठीक है नाइनटीन आएगा, हो जाएगा one whole nineteen upon sixty three. ठीक है स्टूडेंट, समझ में आई मेरी बात या नहीं आई? ओके चलिए इसके बाद अपना नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे इस एक्सरसाइज का।
देखिए क्या कह रहा है, ये देखिए यहाँ पे मेनली डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी को हमें वेरीफाई करना है। डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी जो मैंने आपको बताया था, दो से ज़्यादा नंबर अगर एक साथ ऐड करते हैं, दो से ज़्यादा नंबर या दो से ज़्यादा फ्रैक्शन, तो उसको हम डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी से सॉल्व करते हैं। लेकिन जो असल में डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी है, जो यहाँ पे आपको प्रूव करना है, वो कुछ ऐसी होती है कि ए प्लस ब्रैकेट में बी प्लस सी का सम बराबर होगा ए प्लस बी, उसके बाद ब्रैकेट लगा के प्लस सी, ठीक है। ए बी और सी की वैल्यू आपको दी हुई है, आपको ये चीज़ वेरीफाई करनी है। तो बहुत आसान है, देख लीजिए हम एल एच एस और आर एच एस लेके क्या करेंगे, वेरीफाई कर देंगे। देखिए कैसे होगा, बहुत आसान है। यहाँ पे एल एच एस होगा और कुछ यहाँ पे आर एच एस होगा, ठीक है स्टूडेंट। चलिए एल एच एस में क्या करना है ज़रा देखिए, ए प्लस ब्रैकेट लगाया बी प्लस सी, पहले एल एच एस पे ही काम करते हैं। ए की जगह दिया हुआ है minus eleven upon twenty seven plus B की जगह क्या दिया हुआ है four upon nine plus C की जगह क्या दिया हुआ है माइनस फाइव अपॉन एट्टीन, ठीक है। प्लस माइनस को कभी एक साथ नहीं लिखते, ठीक है, कन्फ्यूजन होता है थोड़ा सा, इस वजह से जो है मैंने यहाँ पे एक करली ब्रैकेट लगा दिया है, करली ब्रेसेस कह लें, करली ब्रैकेट कह लें, दोनों ही बात सही है। इसके बाद देखेंगे ये हो जाएगा minus eleven upon twenty seven, ठीक है, समझिएगा थोड़ा सा, समझ में आ रहा है ना। अच्छा, इसके बाद देखेंगे थोड़ा सा, ये हो जाएगा आपका प्लस नाइन और एट्टीन का जब आप एलसीएम लेंगे तो आंसर कितना आएगा, एट्टीन ही आएगा। एट्टीन को उठा के आप नाइन से डिवाइड करेंगे टू आएगा, टू को उठा के फोर से मल्टीप्लाई कर दिया एट आ गया। प्लस माइनस क्या होता है, माइनस लगा देंगे क्योंकि साइन यहाँ पे लगातार है। एट्टीन को एट्टीन से डिवाइड करेंगे वन आएगा, वन को उठा के फाइव से मल्टीप्लाई कर देंगे, कितना आएगा, फाइव आएगा। ठीक है स्टूडेंट, समझ में आ रही मेरी बात। अच्छा, इसके बाद देखिए ये हो जाएगा minus eleven upon twenty seven plus eight में से फाइव क्या कितना बचेगा, थ्री अपॉन में एट्टीन। अब इन दोनों का निकालना पड़ेगा, ट्वेंटी सेवन और एट्टीन का आप एलसीएम निकाल लीजिएगा, ठीक है, तरीका आपको आना चाहिए, अगर नहीं आता तो बताइए, फिर इस पर भी वीडियो का प्रबंध किया जाएगा जल्द से जल्द। ट्वेंटी सेवन और अट्ठारह को अगर आप एलसीएम निकालेंगे तो आपका आंसर आएगा फिफ्टी फोर। फिफ्टी फोर को ट्वेंटी सेवन से क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे, टू आएगा, टू को उठा के ऊपर वाले इलेवन से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आ जाएगा minus twenty two. Fifty four को एट्टीन से डिवाइड करेंगे थ्री आएगा, थ्री को उठा के ऊपर वाले थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे, कितना आएगा, नाइन आएगा, ठीक है। Minus twenty two plus nine, answer कितना आएगा, बाईस में से नौ घटाएंगे और साइन लगा देंगे बड़ी गिनती का, बड़ी गिनती माइनस में है तो हमने माइनस साइन पहले ही लगा दिया। बाईस में से ज़रा नौ घटाइए, क्या बचेगा, थर्टीन बचेगा, थर्टीन अपॉन में फिफ्टी फोर, ठीक है। यानी आपका जो एल एच एस है उसकी वैल्यू कितनी आ गई, minus thirteen upon fifty four, ठीक है। अब आर एच एस भी चेक कर लेते हैं कि आर एच एस की वैल्यू क्या आएगी, ठीक है। देखिए आर एच एस आपको यहाँ पे दिया गया है, आर एच एस का मतलब राइट हैंड साइड, ये वाला लेफ्ट हैंड साइड है, ये वाला राइट हैंड साइड है, ठीक है।
दिया हुआ है आपको ए प्लस बी और प्लस सी। ए की जगह क्या पुट करेंगे ज़रा देखिए, minus eleven upon twenty seven. B की जगह क्या पुट करेंगे ज़रा देखिए, फोर अपॉन नाइन, ये एक ब्रैकेट में, प्लस सी की जगह क्या पुट करेंगे ज़रा देखिए, इसको कर्ली ब्रेसेस में रख लीजिए, माइनस फाइव अपॉन एट्टीन। ठीक है, समझिएगा, ट्वेंटी सेवन और नाइन का हम एलसीएम निकालेंगे तो ट्वेंटी सेवन आएगा। ट्वेंटी सेवन को ट्वेंटी सेवन से डिवाइड किया वन आएगा, वन को उठा के ऊपर वाले इलेवन से मल्टीप्लाई करा देंगे, इलेवन आएगा, आगे साइन माइनस का है तो माइनस लगा देंगे। ट्वेंटी सेवन को नाइन से डिवाइड करेंगे थ्री आएगा, थ्री को उठा के नाइन के ऊपर वाले जो फोर है उससे मल्टीप्लाई करा देंगे थ्री को, तो आएगा ट्वेल्व, प्लस माइनस क्या हो जाएगा, माइनस फाइव अपॉन एटीन। अब आप ब्रैकेट हटा सकते हैं, ठीक है, minus eleven plus twelve, plus minus क्या होता है, माइनस, या माइनस प्लस क्या होता है, माइनस, बारह में से ग्यारह जाएगा, बचेगा वन, ठीक है, कितना बचेगा, बचेगा आपका कितना, वन अपॉन में twenty seven minus five upon eighty. ठीक है स्टूडेंट, अब इसके बाद देखिए ट्वेंटी सेवन और एट्टीन का एलसीएम निकालेंगे। देखिए जैसे यहाँ पे निकाला था, कितना आया था, फिफ्टी फोर आया था, फिफ्टी फोर लिख लीजिए। फिफ्टी फोर को आप ट्वेंटी सेवन से डिवाइड करेंगे टू आएगा, टू को उठा के ऊपर वाले वन से मल्टीप्लाई करा देंगे तो टू आएगा, माइनस फिफ्टी फोर को एट्टीन से डिवाइड कराएंगे थ्री आएगा, थ्री को उठा के फाइव से मल्टीप्लाई करा देंगे कितना आएगा, फिफ्टीन। टू माइनस फिफ्टीन, आंसर कितना आएगा, माइनस थर्टीन अपॉन में फिफ्टी फोर। क्यों आएगा पता है ना, टू प्लस में है, फिफ्टीन नेगेटिव में है, प्लस माइनस माइनस होता है, पंद्रह में से जो गया बचा तेरह, साइन लगा बड़ी गिनती का, ठीक है, तो ये हो जाएगा minus thirteen upon fifty four and this will be your final answer. तो आप देख सकते हैं कि एल एच एस और आर एच एस आपका यहाँ पे क्या है, बराबर है। तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं कि एस जैसा कि एल एच एस और आर एच एस बराबर है, तो आप नीचे लिखेंगे hence, hence, hence verified. Okay student, student अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और इस वीडियो को उन बच्चों तक ज़रूर पहुंचाएं जो कोचिंग को अफोर्ड नहीं कर सकते। Thank you.